Hey guys what's up I hope you are doing well I am Prithvi so आज हम डिस्कस करेंगे भारतीय संविधान की जो प्रमुख विशेषता है ना, उस पर आज का हमारा डिस्कशन रहेगा। और इसमें हम देखेंगे कि हमारे जो एग्ज़ाम है, उसके लिए जो है यहाँ से कैसे कैसे क्वेश्चन पुट आउट होते हैं, कैसे कैसे क्वेश्चन हमारे एग्ज़ाम के लिए आ सकते हैं। ज़्यादातर स्टूडेंट जो है संविधान की जो विशेषता है ना, उन्हें जो है ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं देते हैं और इनको छोड़कर वो जो है फंडामेंटल राइट, फंडामेंटल ड्यूटी, इन चीज़ों पर ज़्यादा वेटेज देते हैं। बट जो भारतीय संविधान की जो विशेषता है ना, वहाँ से एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। ओके, तो अपना डिस्कशन स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से कुछ क्वेश्चन पूछ लेता हूँ। पहला क्वेश्चन है हमारा, भारतीय संविधान कैसा है? जो हमारा संविधान है, जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है ना, वो कैसा है? कठोर है, लचीला है? ना ही कठोर है ना ही लचीला है, या अंशतः कठोर है। अंशतः मतलब इसका कुछ भाग कठोर है और कुछ भाग लचीला है, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हमारा संविधान जो भारतीय संविधान है अपने नागरिकों को किस प्रकार की नागरिकता प्रदान करता है? एकल नागरिकता, दोहरी नागरिकता, क्षेत्रीय नागरिकता, या इनमें से कोई भी नहीं। और नेक्स्ट जो क्वेश्चन है हमारा, भारतीय संविधान का अभिभावक कौन है? मतलब जो भारतीय संविधान है ना, उसका संरक्षक कौन है? ऑप्शन है आपके सामने राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, सर्वोच्च न्यायालय और लोकसभा। आप इन क्वेश्चन का आंसर जो है मुझे वीडियो के कमेंट बॉक्स में दीजिएगा, इसका आंसर मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा। ओके, चलिए अपना डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। पहली जो हमारे संविधान की विशेषता है वो है हमारा संविधान विश्व का सबसे लंबा लिखित संविधान है। आपको पता है कि संविधान जो है दो टाइप के होते हैं, एक लिखित होता है, एक अलिखित होता है। मतलब एक लिखा हुआ होता है और एक जिसके बारे में कुछ नहीं लिखा होता। जैसे कि ब्रिटेन है, ब्रिटेन का कोई लिखित संविधान नहीं है, ठीक है। और जिस तरह यूएसए है, यूएसए का लिखित संविधान है। तो जो लिखित संविधान है ना, उसमें भारत का जो संविधान है वो विश्व का सबसे लंबा लिखित संविधान है। आप इसकी लंबाई का इससे पता लगा सकते हो कि हमारे संविधान में जो है तीन सौ पचानवे अनुच्छेद हैं, बाईस भाग हैं और बारह अनुसूचियां हैं। एक बहुत बड़ा संविधान है और इसको बनाने में ना हमारे जो पूर्वज थे जिन्होंने संविधान बनाया था उनको बहुत लंबा टाइम लग गया था। अब आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि हमारे संविधान को बनाने में जो है कितना समय लगा था। ओके, नेक्स्ट जो विशेषता है हमारे संविधान की वो है विभिन्न स्रोतों से विहित संविधान। एक्चुअली में ज़्यादातर स्टूडेंट मैंने देखा है कहते हैं कि जो हमारा संविधान है ना वो विदेशों के जो संविधान है उनसे नकल करके लिया गया है, और ये बात बिल्कुल गलत है। देखो एक बात कैसे गलत है, क्योंकि हम भारत जो था ना एक बड़े लंबे दौर से जो था गुलामी की ज़िंदगी जी रहा था, और जब भारत आज़ाद हुआ तो हमारे जो पूर्वज थे जिन्होंने हमारा संविधान बनाया था वो चाहते थे कि भारतीयों को एक ऐसा संविधान दिया जाए कि जिससे उनको हर तरह की स्वतंत्रता मिले, जैसी ज़िंदगी वो पहले जी रहे थे ना उनको वैसी ज़िंदगी आगे ना जीनी पड़े, ताकि कोई भी सरकार अगर भारत में आती है वो निरंकुश ना हो, मतलब उसके पास सारी शक्तियाँ ही उसके पास ना आ जाए। मतलब इस तरह के जो थे बहुत सारे खतरे थे भारत में जो पनपने वाले थे, और भारत जो है लगातार जो है एकता में जो है बंध रहा था और इसमें सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट भूमिका निभा रहा था सरदार वल्लभ भाई पटेल जी भारत को एकजुट करने में। तो संविधान को हमारे जो संविधान निर्माता थे उन्होंने एक ऐसा संविधान बनाना था जो भारतीयों को हर तरह से जो है मजबूत करे और भारत को हर तरह से सुरक्षित करे। इसलिए इन्होंने लगभग साठ देशों के संविधानों को पढ़ा था। अगर आपसे कहूँ तो आप जो है भारतीय संविधान को पढ़ने में ही थक जाते हो, तो जो हमारे संविधान निर्माता थे उन्होंने सात देश, साठ देशों के संविधानों को पढ़ा था और सात, साठ देशों के संविधानों को इस तरह पढ़ा कि वो भारतीयों को एक ऐसा संविधान देना चाहते थे कि उसमें कोई कमी ना रहे। इसलिए जो उन्होंने अलग-अलग देशों के संविधानों को पढ़ा और उनमें देखा उन्होंने कि ऐसी क्या सी कौन सी कमी है जो हमारे संविधान में नहीं रहनी चाहिए जो उनके संविधान में है। इसलिए जो है हमने पूरे देश जो अलग-अलग है, फ्रांस, यूएसए, जर्मन, ठीक है, इन देशों के जो है संविधानों को पढ़ा था। इसकी, इसका भी ये मतलब नहीं है कि हमारा संविधान जो उन देशों के संविधानों से लिया गया है। वो तो आपको पता है कि हम उस टाइम में स्वतंत्र हुए थे जिस टाइम जो बहुत सारे देशों में जो है आज़ाद हो चुके थे और उन्होंने अपना संविधान बना लिया था। तो उसके बाद अगर हम कोई भी प्रोविज़न अपने संविधान में बनाते तो वो लगभग हर देश ने जो है अपने संविधान में ऐड कर लिया था, ठीक है। अब हम ये नहीं कह सकते कि हमारा संविधान जो है वो दूसरे देशों के संविधान की नकल है। हमारे संविधान द्वारा अगर सबसे बड़ा हिस्सा, सबसे बड़ा हिस्सा हमारे संविधान में ऐड किया गया तो वो किया गया भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस। और भारत शासन अधिनियम 1935 ना वो अपने आप में एक संविधान था। अब कैसे था आपको पता है कि 1935 का जो भारत शासन अधिनियम था उसमें 321 अनुच्छेद थे और आज हमारे संविधान में कितने अनुच्छेद हैं आप कमेंट बॉक्स में बताइए। जो भारत शासन अधिनियम था 1935 था ना, इसमें 321 आर्टिकल थे, दस अनुसूचियां थी। और जो भारत शासन अधिनियम था ना वो भारत के नज़रिए से ही इसको बनाया गया था और भारत के लिए बनाया गया था। तो जाहिर सी बात थी कि इसमें जो है भारतीयों के लिए ही जो है अच्छी बातें थी, अच्छे कानून बनाए गए थे। इसलिए जो है इसका एक बहुत बड़ा हिस्सा जो है हमारे संविधान में भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस से लिया गया था। ओके, नेक्स्ट जो हमारे संविधान की विशेषता है वो है कि हमारा संविधान ना तो कठोर है ना तो लचीला है, इन दोनों का मिश्रण है। मतलब कहने का मतलब है कि हमारा संविधान में ना इतना भी कठोर नहीं है कि हम अपने संविधान को बदल ना सकें और इतना भी लचीला नहीं है कि हम अपने संविधान को ईजिली बदल सकें। तो आप इस बात से देख सकते हो कि अगर हमें अपने संविधान में कुछ भाग में संशोधन करना है तो हमें विशेष बहुमत की आवश्यकता पड़ती है। विशेष बहुमत क्या होता है कि सदन की जो कुल सदस्य होते हैं ना उनका बहुमत, और दूसरा सदन में जो उस टाइम उपस्थित होते हैं और उनको मत, जो मतदान करेंगे, ठीक है। आपको पता है जो संसद होती है उसमें दो तरह के सदस्य प्रेजेंट होते हैं, एक तो जो मतदान नहीं कर सकते और एक होता है जो मतदान कर सकते हैं। तो जो मतदान करेंगे ना उनका दो तिहाई और जो सदन के कुल सदस्यों का बहुमत और जो कुछ ये तो इसे इसे हम विशेष बहुमत कहते हैं, जिसमें संसद के कुल सदस्यों का बहुमत सदन के, ओके, लोकसभा और राज्यसभा के जो जितने भी टोटल संख्या है, सदस्य संख्या है, उनका बहुमत वो उप, सदन में उपस्थित है। लोकसभा या राज्यसभा के सदन में जो उपस्थित है और जो वोट करेंगे उनका दो तिहाई, इसे हम विशेष बहुमत करते हैं। और साधारण बहुमत क्या होता है, सीधा जो सदन में प्रस्तुत हैं, ठीक है, जो सदन में प्रस्तुत हैं और जो वोट करने वाले हैं, ठीक है, उसको जो हम क्या कहेंगे, साधारण बहुमत कहेंगे, ओके। तो संविधान में कुछ बदलाव जो है हम विशेष बहुमत से कर सकते हैं और कुछ बदलाव साधारण बहुमत से किया जा सकता है, ओके। इसलिए हम कहते हैं कि हमारा संविधान ना तो कठोर है और ना ही लचीला है, ये इन दोनों का मिश्रण है। नेक्स्ट जो हमारे संविधान की विशेषता है वो है एकात्मक की ओर झुकाव के साथ साथ संघीय व्यवस्था। आप देखते हो कि आपातकाल की स्थिति में भारत का जो जो स्ट्रक्चर है वो एकात्मक हो जाता है। आपातकाल की स्थिति में सारी पावर जो है हमारे राष्ट्रपति या मैं कहूँ तो केंद्र सरकार के हाथों में चली जाती है और डायरेक्ट जो है केंद्र सरकार का शासन चलता है राज्यों में, ठीक है। इस टाइम में जो है भारत का जो भारत में जो व्यवस्था होती है वो कैसी हो जाती है, एकात्मक हो जाती है, सिर्फ एक ही सरकार होती है वो केंद्र में होती है। लेकिन सिंपल समय में देखोगे, मतलब बिल्कुल साधारण आप देखोगे तो केंद्र में अलग सरकार होती है, राज्य में अलग सरकार होती है, तो ये संघीय व्यवस्था हो जाती है, ठीक है। आपको पता है कि जो संघीय व्यवस्था है उसमें में क्या होती है, दो सरकारें होती हैं, केंद्र और राज्यों की, जैसे कि आज है हमारे देश में। शक्तियों का विभाजन होता है, जैसे कि आज हमारे देश में केंद्र और राज्यों के बीच शक्तियों का विभाजन है। द्विसदनीय व्यवस्था होती है, जैसे कि लोकसभा, राज्यसभा, केंद्र में विधानसभा और विधान परिषद। और एकात्मक के लक्षण क्या होते हैं, एकात्मक के लक्षण होते हैं एकात्मक मतलब केंद्र सशक्त। आप देखते हो कि आपातकाल की स्थिति में केंद्र जो है, केंद्र के हाथों में सारी पावर चली आती है और सब एक संविधान होता है। आज हमारे संविधान भारत में क्या है, संविधान है, राज्यों का अलग कोई संविधान नहीं है, सारे जो प्रोविज़न है वो हमारे एक ही संविधान में ऐड है। आपातकाल का प्रबंधन भी हमारे संविधान में है, ओके। तो इसलिए हम कहते हैं कि हमारा संविधान एकात्मक भी है और साथ ही साथ संघीय संघात्मक भी है, ठीक है। ये दोनों जो है अपने समय के, अपनी कंडीशन के हिसाब से जो है भारत धारण करता है। नेक्स्ट जो व्यवस्था है वो है संसदीय शासन प्रणाली। अगर आप हमारा संविधान पढ़ोगे तो हमारे संविधान में राष्ट्रपति को जो है क्या बनाया गया है, एक मजबूत पद बनाया गया है। आप देखोगे राष्ट्रपति के पास हर शक्तियाँ उसके पास है, लेकिन अगर आप एक्चुअल में देखोगे तो सारी जो शक्तियाँ हैं वो हमारी संसद के पास है, हमारे प्रधानमंत्री के पास है, ठीक है। इसलिए जो हमारे इस संविधान की विशेषता क्या है, संसदीय शासन प्रणाली है। हालांकि भारत एक गणराज्य है और इसका अध्यक्ष राष्ट्रपति होता है, लेकिन एक्चुअल में आप देखोगे तो वो क्या होता है कि नामात्र का संवैधानिक अध्यक्ष होता है। सारी की सारी शक्तियाँ किसके पास पास होती है, प्रधानमंत्री या मंत्रिपरिषद के पास होती है। इसलिए हमारे देश में किस तरह की विशेषता है, सॉरी हमारे संविधान में जो संसदीय शासन प्रणाली की विशेषता है, ओके।
नेक्स्ट है हमारी विशेषता एकीकृत एवं स्वतंत्र न्यायपालिका। भारत में आप देखो कि एक ही सर्वोच्च न्यायालय है कि कोई आप देखते हैं, आके आपने कभी सुना है कि भारत में कोई दो सर्वोच्च न्यायालय है? एक ही सर्वोच्च न्यायालय वो कहाँ पर है? न्यू दिल्ली में है, ठीक है, नई दिल्ली में है। और उसके नीचे सभी राज्यों के जो हाई कोर्ट आते हैं, हाई कोर्ट के नीचे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, सेशन कोर्ट इस तरह आते हैं। तो मतलब एक एकीकृत है, सिंपल एकीकृत है और स्वतंत्र है। मतलब हमारी हाई कोर्ट के जो है किसी भी मतलब जो हमारी न्यायिक न्यायालय है वो किसी के भी अंडर में नहीं आते हैं, उन पर किसी का भी दबाव नहीं है, वो अपना काम करने के लिए बिल्कुल स्वतंत्र है। और न्यायपालिका को ही भारत के संविधान का, हमारे संविधान का संरक्षक कहा जाता है। ओके, नेक्स्ट जो हमारे संविधान की विशेषता है वो है धर्मनिरपेक्ष। देखिए बिल्कुल सिंपल से समझिए, बिल्कुल सिंपल वे में आप इस तरह समझ सकते हो कि भारत का जो है कोई भी अपना धर्म नहीं है, सारे धर्म भारत ने अडॉप्ट किए हुए हैं, भारत का कोई एक धर्म नहीं है, ठीक है। मतलब ये कहें कि सारे धर्म भारत के अंदर समाये हुए हैं, भारत का कोई अपना धर्म नहीं है। इसी बात से आप बिल्कुल समझ सकते हो कि हमारा जो संविधान है वो कैसा है, धर्म निरपेक्ष है, इसमें ज़्यादा बोलने की बात नहीं है। नेक्स्ट जो विशेषता है हमारी वो है एकल नागरिकता। एकल नागरिकता, सॉरी, एकल नागरिकता क्या होती है गाइस? देखो कि जो यूएसए है ना, वहाँ पर दोहरी नागरिकता है। नागरिक को यूएसए की नागरिकता लेने से पहले उसे अपने राज्य की नागरिकता लेनी पड़ती है। जैसे कि अगर आप इंडिया के कंपैरिजन करें तो अगर इंडिया में दोहरी नागरिकता होती तो क्या होता, तो आपको पहले अपने राज्य की नागरिकता लेनी पड़ती। अगर आप मध्य प्रदेश से हो तो आपको मध्य प्रदेश की नागरिकता लेनी पड़ती, उसके बाद आप ये भारत की नागरिकता लेते हैं। बट अपने हमारे देश में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, हमें सीधे जो है हमारे देश की नागरिकता मिल जाती है, ठीक है। हमें किसी और राज्य, अपने राज्य की नागरिकता की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इसलिए हमारे देश में किस तरह की नागरिक विशेषताएँ हैं, तो एकल नागरिकता की, ठीक है। नेक्स्ट जो प्रोविज़न है, नेक्स्ट जो विशेषता है हमारे संविधान की वो है आपातकालीन प्रावधान। अब क्या होता है कि हमारे देश में अगर कहीं भी हमें लगता है कि हमारे देश को कहीं बाह्य आक्रमण की का खतरा है या देश में जो है संवैधानिक तंत्र विफल होने की की का जो खतरा है, ठीक है, या वित्तीय आपातकाल का खतरा है, तो हम हमारे देश में आपातकाल, राष्ट्रपति जो है आपातकाल लगा सकता है। राष्ट्रपति तीन तरह के आपातकाल लगाता है, एक राष्ट्रीय आपातकाल, दूसरा राष्ट्रपति शासन, तीसरा वित्तीय आपातकाल। राष्ट्र राष्ट्रीय आपातकाल जो राष्ट्रपति आर्टिकल 352 के तहत लगाता है। राष्ट्रपति शासन जो है राष्ट्रपति आर्टिकल थ्री सिक्स थ्री फिफ्टी सिक्स के तहत लगाता है। और राष्ट्रपति शासन का एक और आर्टिकल के तहत लगता है, 365 के तहत भी लगता है। 365 के तहत क्यों लगता है, इसलिए मैंने इस पर जो है मैंने एक अलग से वीडियो बनाई हुई है, आप उसको देख लीजिएगा। और वित्तीय आपातकाल जो है आर्टिकल 360, 360 के तहत जो है लगाया जाता है। और लगाता कौन है, वो हमारा राष्ट्रपति लगाता है, ठीक है।
तो अब चलते हैं अपने क्वेश्चन की ओर। पहला क्वेश्चन था हमारा, भारतीय संविधान कैसा है? कठोर है, लचीला है, ना ही कठोर है ना ही लचीला है, या अंशतः कठोर है और अंशतः लचीला है। तो राइट आंसर क्या होगा हमारा? राइट आंसर होगा हमारा आंसर डी। इसका जो कुछ भाग जो है हम बिल्कुल विशेष बहुमत से जो है उसको संशोधन कर सकते हैं और कुछ भाग को हम बिल्कुल साधारण बहुमत से जो उसका उसमें संशोधन कर सकते हैं। ओके, तो राइट आंसर क्या हो गया? ऑप्शन डी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन था हमारा, भारतीय संविधान अपने नागरिकों को किस प्रकार की नागरिकता प्रदान करता है? ऑप्शन ए एकल नागरिकता, ऑप्शन बी दोहरी नागरिकता, ऑप्शन सी क्षेत्रीय नागरिकता और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर क्या हुआ हमारा? एकल नागरिकता। हमारा संविधान हमें एकल नागरिकता प्रदान करता है, जैसे कि इंडियन, ठीक है, हमें भारतीय नागरिकता प्रदान है। लास्ट जो क्वेश्चन था हमारा वो था भारतीय संविधान का अभिभावक कौन है? राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री या सुप्रीम कोर्ट, सर्वोच्च न्यायालय या लोकसभा। तो राइट आंसर कौन है? सर्वोच्च न्यायालय। सर्वोच्च न्यायालय हमारे संविधान का संरक्षक है या अभिभावक है। ओके, तो गाइस ये थी भारतीय संविधान की कुछ विशेषताएं। भारतीय संविधान की बहुत ज़्यादा विशेषताएं हैं, ठीक है, लेकिन जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है वो मैंने आपको इस वीडियो में बता दिया है, जिससे आपको एग्जाम में जो है इससे लगभग हर क्वेश्चन जो है भारतीय संविधान की विशेषता से कम जो है सॉल्व हो जाएंगे। ओके, तो इस वीडियो में बस इतना ही गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय गाइस।